हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस रेड कलर के बटन पर क्लिक करिए जिससे कि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो मिल सके एंड साथ में इस बेल आइकन पर क्लिक करें।
Hello friends, bknguruji channel में आप सभी का स्वागत है। आज जीके के कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं जिनका आंसर मैं आप लोगों को बताऊंगी। इस चैनल के द्वारा दी हुई जानकारी अगर आप लोगों को पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो आज का पहला क्वेश्चन है, निम्न से सुंडा पर्वत स्थित है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, जालोर। जालोर इसका राइट आंसर है। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्न में से मालखेत की पहाड़ियाँ किस जिले में स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, सीकर। अगला क्वेश्चन है, थार के मरुस्थल का क्षेत्रफल कितना है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 2,33,100 वर्ग किलोमीटर इसका सही आंसर है, 2,33,100। और ध्यान रहे कि कहीं-कहीं ये 2,33,000 भी दिया हुआ मिलता है। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्न में से मरुधर के नाम से राजस्थान का कौन सा संभाग प्रसिद्ध है? तो इसका सही आंसर है डी, जोधपुर संभाग। जोधपुर संभाग इसका राइट आंसर है। राजस्थान में 7 संभाग है, आप सभी को इस बात की जानकारी होगी। और जोधपुर संभाग जो है वो मरुधर के नाम से प्रसिद्ध संभाग है। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्न में से रेगिस्तान का सबसे संपन्न जिला कौन सा है? सबसे संपन्न जिला, तो इसका सही आंसर है ए, श्री गंगानगर। श्री गंगानगर रेगिस्तान का सबसे संपन्न जिला है, गंगानगर, जिसे हम अन्न का कटोरा भी कहते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में स्थित मरुस्थल को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही आंसर है थार का मरुस्थल। इसका सही आंसर क्या है? थार का मरुस्थल, बी इसका राइट आंसर है। फिर अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में रेगिस्तान कितने प्रतिशत भूभाग पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर है 66.11। डी इसका सही आंसर है, 66.11। फिर अगला क्वेश्चन है, मेसा का पठार राजस्थान के किस जिले में स्थित है? मेसा का पठार राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो इसका सही आंसर है सी, चित्तौड़गढ़। चित्तौड़गढ़ इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से अर्धचंद्राकार बालू का स्तूप कहाँ बनते हैं?
अर्धचंद्राकार बालू का स्तूप कहाँ बनते हैं? तो इसका सही आंसर है पश्चिमी रेगिस्तान में, शुष्क मरुस्थल में, उत्तरी रेगिस्तान में या डी उपयुक्त सभी। तो इसका सही आंसर है डी उपयुक्त सभी। फिर अगला क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य का कौन सा भौतिक प्रदेश टेथिस सागर का अवशेष है? तो इसका राइट आंसर है टेथिस सागर। तो इसका सही आंसर है बी पश्चिमी मरु प्रदेश, ये टेथिस सागर का अवशेष है। फिर अगला क्वेश्चन है, पश्चिमी राजस्थान को अरावली पर्वतमाला से प्रथम करने वाली पृथक करने वाली पृथक करने वाली समवर्षा रेखा है। तो इसका सही आंसर है 50 सेंटीमीटर, बी इसका सही आंसर है। फिर अगला क्वेश्चन है, पवन की दिशा के समकोण पर बनने वाले बालू का स्तूप को कहा जाता है। पवन की दिशा के समकोण पर बनने वाले बालू का स्तूप को कहा जाता है। तो इसका सही आंसर है डी अनुप्रस्थ। अनुप्रस्थ बालू का स्तूप इसका राइट आंसर है। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्न में से आंतरिक जल प्रवाह का उत्तम उदाहरण है। आंतरिक जल प्रवाह का उत्तम उदाहरण है डी सांभर। खारे पानी की झील है ये जयपुर की, सांभर इसका सही आंसर है। फिर अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में बरखान या अर्धचंद्राकार बालू का स्तूप पाए जाते हैं। बरखान या अर्धचंद्राकार बालू का स्तूप पाए जाते हैं भालेरी, मेढा नदी घाटी, सूरतगढ़, उपयुक्त सभी। तो डी इसका सही आंसर है, ये सभी जगह ये पाए जाते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में परनामी संप्रदाय किसके द्वारा चलाया गया है? तो इसका सही आंसर है महामती प्राणनाथ द्वारा इसका सही आंसर है। फिर अगला क्वेश्चन है, कबीरपंथी संप्रदाय के बारे में सत्य है। कबीरपंथी संप्रदाय के बारे में क्या-क्या बातें सत्य है? तो कबीर वाणी इस पंथ का मुख्य ग्रंथ है। इस पंथ को रामानंद के शिष्य कबीर ने चलाया था। इस पंथ के साधु विवाह नहीं करते हैं या उपयुक्त सभी। तो इसका आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, ये सही सभी बातें सत्य है। फिर अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में सांप्रदायिक सद्भाव का आदर्श ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पर है? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पर है? तो इसका राइट आंसर है ए अजमेर।
राजस्थान का हृदय अजमेर इसका राइट आंसर है। फिर अगला क्वेश्चन है, अघोरी जो शमशानों में रहते हैं संबंधित है। अघोरी जो शमशानों में रहते हैं वो संबंधित है, तो इसका राइट आंसर है कपालिक, बी। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में किस ग्रंथ में लाल दासी संप्रदाय के उपदेश हैं? तो इसका सही आंसर है बी, वाणी। वाणी में लाल दासी संप्रदाय के उपदेश हैं। फिर अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में रामचरण जी महाराज का पूर्व नाम था। रामचरण जी महाराज का पूर्व नाम था, तो इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में बाबा रामदेव के बारे में सत्य कथन है। राजस्थान में बाबा रामदेव के बारे में सत्य कथन है, तो इसका सही आंसर है वर्तमान में रुणिचा को ही रामदेवरा कहा जाता है। इनका जन्म बाड़मेर में हुआ। सामाजिक समरसता स्थापित करना बाबा रामदेव का सबसे प्रमुख उद्देश्य था। या डी उपरोक्त सभी, तो इसका सही आंसर है उपरोक्त सभी। उपरोक्त सभी इसका सही आंसर है। फिर अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में नोहर तहसील गंगानगर में कौन सा प्रसिद्ध मेला लगता है? नोहर तहसील में, तो इसका राइट आंसर है गोगा जी का मेला। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के हाड़ौती क्षेत्र में अत्यंत उमंग व उत्साह से मनाया जाने वाला त्योहार है, तो इसका राइट आंसर है बी दशहरा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में नीलकंठ महादेव मंदिर किस स्थान पर स्थित है? तो इसका सही आंसर है भैंस रोडगढ़, इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में भीलों का कुंभ मेला कहलाता है, तो इसका सही आंसर है सी वेणेश्वर शिव मेला। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में पर्वतसर नागौर का पशु मेला कहलाता है, तो इसका सही आंसर है बी तेजाजी पशु मेला। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में रुणेचा के मेले की वह विशेषता जो सुखी समाज के लिए आवश्यक है, तो इसका सही आंसर है बी सांप्रदायिक सद्भाव। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में सास बहू का मंदिर कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर है डी नागदा में।
अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में नृत्य नाटक सूरदास एवं संकरिया किस पेशेवर जाति से संबंध रखते हैं? सूरदास और संकरिया, तो इसका सही आंसर है ए सपेरा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में विदेशी पर्यटकों को सबसे अधिक आकर्षित करने वाला क्या लगता है? सबसे अधिक आकर्षित करने वाला, तो ये है पुष्कर। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में संचिया माता का प्राचीन सूर्य मंदिर स्थित है। तो इसका सही आंसर है डी ओसिया। ओसिया। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में रणकपुर के मंदिर का निर्माता कौन था? रणकपुर के मंदिर का निर्माता कौन था? तो इसका सही आंसर है धन्ना सेठ, बी। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में घूघरे मेले का आयोजन आदिवासी किस माह में किया करते हैं? घूघरे मेले का आयोजन आदिवासी किस माह में किया करते हैं? तो इसका सही आंसर है सी पौष में। फिर अगला क्वेश्चन है, मध्यकालीन राजपुताना में कौन से शासक को आधुनिक माना जा सकता है? तो इसका सही आंसर है राजा राम सिंह द्वितीय। अगला क्वेश्चन है, कर्नल जेम्स टॉड ने किसे राठौड़ों का यूलिसेस कहा? कर्नल जेम्स टॉड ने किसे राठौड़ों का यूलिसेस कहा? तो इसका सही आंसर है दुर्गादास राठौड़। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में वैष्णव धर्म के प्राचीन साक्ष्य कौन सा अभिलेख प्रस्तुत करता है? तो इसका राइट आंसर है घोसुंडी अभिलेख, बी इसका राइट आंसर है। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन चिरवा शिलालेख के बारे में गलत है? चिरवा शिलालेख के बारे में गलत है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा अग्निकुंड से उत्पन्न राजपूतों का इसमें उल्लेख है, डी। ये है वो गलत है। बाकी जो ये है ना ए, ये बारह सौ तिहत्तर ईस्वी में संस्कृत भाषा में उत्कीर्ण है, रतन प्रभुसर इसके प्रशस्तिकार थे, इसके शिल्पी देहलन थे, ये सारे सही है। चालीस नंबर, किस शिलालेख में चौहानों को वत्स गोत्र ब्राह्मण कहा गया है? तो इसका राइट आंसर है ए बिजोलिया शिलालेख। बिजोलिया शिलालेख इसका सही आंसर है। फिर अगला क्वेश्चन है, राजस्थान प्राच्य विद्या प्रतिष्ठान स्थित है। तो इसका सही आंसर है बी, जोधपुर। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में फारसी भाषा का सबसे प्राचीन अभिलेख किस जिले में है? कौन सी भाषा का? फारसी भाषा का सबसे प्राचीन अभिलेख। तो इसका सही आंसर है ए, अजमेर। अजमेर इसका राइट आंसर है। फिर अगला क्वेश्चन है, अक्षय शाही सिक्के किस रियासत में प्रचलित थे? तो इसका सही आंसर है ए, जैसलमेर। तो फ्रेंड्स, ये थे आप आज के आपके लिए कुछ जीके के महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो सभी प्रतियोगिता परीक्षाओं में आपको काम आएंगे। तो मेरे द्वारा दी हुई जानकारी आप लोगों को कैसे लगी प्लीज़ कमेंट में मुझे ये ज़रूर बताना, और इस चैनल को जितना हो सके उतना लाइक सब्सक्राइब करना और जितना हो सके उतना शेयर करना। इतनी देर तक मेरे इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। कमेंट में ज़रूर ये बताना कि आपको ये जानकारी कैसी लगी। धन्यवाद फ्रेंड्स।